जय हिंद फ्रेंड्स, जी न्यूज़ के एक रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया में 14 परसेंट लोगों में constipation यानी कब्ज की बीमारी पाया जाता था। यहाँ पर पाया जाता था इसलिए बोला क्योंकि ये रिपोर्ट 2015 साल के है, मतलब 2015 साल तक हर 100 में से 14 इंसानों में constipation होता था। इसके ठीक तीन साल बाद 2018 में एनडीटीवी के एक रिपोर्ट आया था, इसमें ये आंकड़ा 22 परसेंट तक पहुंच चुकी थी। इंडिया में 2015 साल में ये आंकड़ा हमारी फिल्मी सितारों के शहर मुंबई में सबसे ज़्यादा पाया जाता था। लगता है इसीलिए कुछ हीरो हीरोइनों में ये सिम्टम आजकल देखने को मिल जाता है। हाल ही में एक गाना लॉन्च हुआ था, उस गाने में जो हीरोइन का डांस था वो देख के मुझे ऐसा ही फील हो रहा था कि वो हीरोइन constipation का शिकार होकर ये सब हरकतें कर रहा था, मजाक कर रहा था। लेकिन आप इसे सीरियसली ले सकते हो, क्यों? इसका जवाब आपको वीडियो में थोड़ी ही देर में मिलने वाले हैं। इंडिया में 2015 साल तक मुंबई में constipation के मरीज सबसे ज़्यादा था, लेकिन 2018 से लेकर अभी तक कोलकाता में सबसे ज़्यादा constipation के मरीज पाया जाता है। मतलब भारत में अभी कोलकाता में सबसे ज़्यादा constipation के मरीज पाया जाता है। और अभी भी भारत में constipation होने पर लोग डॉक्टर को बोलने से शर्माते हैं, खास करके 16 साल से लेकर जो 30 साल के यंग जनरेशन है। देखो, डिजीज किसी को भी हो सकता है, मुझे भी हो सकता है। तो डिजीज होने से पहले हम अगर सावधान हो जाते हैं तो हमें डिजीज होगा ही नहीं। लोगों के किडनी डैमेज हो रहा है, Liver खराब हो रहा है और आंखों में पट्टी बांध के रो रहा है, मतलब शरीर में कचरा कैरी करके चल रहा है। और आंखों में पट्टी बांधने का मतलब है मानो किसी का पैर कट गया है तो उसे खोल के देखना चाहिए ना। देखने के बजाय उस घाव पे अगर पर्दा डाल के बैठे रहोगे तो वो घाव दिन ब दिन अंदर ही अंदर बढ़ते चला जाएगा और खून बहता चला जाएगा। तो उसे खोल के देखो, उस पर मरहम लगाओ, treatment करो, तभी वो ठीक होगा। और अगर पर्दा डाल के बैठे रहोगे तो घाव अंदर ही अंदर बढ़ता चला जाएगा और किसी दिन कोई ऑर्गन डैमेज होके मौत हो जाएगा। और ये हो ही रहा है। अगर आपने ध्यान से चारों तरफ आंख खोल के देखा तो देखना डेथ रेट कितना बढ़ चुका है आज के दिन पे। तो पहले से अगर आप अवेयर हो जाते हो तो इससे बच सकते हो। वैसे कुछ कंपनियां आपको अवेयर होने नहीं देता है, क्योंकि अगर आप अवेयर हो जाते हो तो उन कंपनियों का लॉस है और उन कंपनियों का कोई मतलब नहीं है कि आप जीते हो कि मरते हो। आप जीते हो जियो, मरते हो मरो। उन लोगों को सिर्फ अपना फायदा दिखता है, उन लोगों को सिर्फ फायदा चाहिए। नहीं तो फिर टीवी पे गुटखा जहर इन सब का ऐड खुलेआम नहीं दिखाया जाता। मुझे एक लाइन याद आ रहा है, बोलो जुबा केसरी, 50% सलाइवा तो गुटखा थूकने में चला जाता है। और अगर सलाइवा मतलब मुंह में जो लार बनते हैं वो अगर हमारी खाने में ना मिले तो डाइजेशन प्रॉपर नहीं होगा, और डाइजेशन ठीक से नहीं होगा तो constipation तो होगा ही। गुटखा तो सिर्फ एग्जाम्पल के लिए लिया, पैकेजिंग फूड, फास्ट फूड ये सब तो भरे पड़े हैं। तो पहले से ही अगर आप अवेयर हो जाते हो तो आपको कभी डिजीज होगा ही नहीं। और मेरा भी ये मकसद है कि आपको कभी डिजीज हो ही ना। तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखना, इससे मुझे कुछ फायदा होना हो आपको जरूर फायदा होगा। तो अब टॉपिक पे आते हैं, constipation मतलब कब्ज की बीमारी। ये सुनने में छोटा बीमारी लग सकता है आपको, लेकिन ये बहुत ही खतरनाक बीमारी है। और शायद आप भी कभी ना कभी इस प्रॉब्लम को फेस किए होंगे या अभी भी करते हो या फिर भविष्य में करने वाले हो। बच्चों से लेकर एडल्ट तक सबको ये प्रॉब्लम हो रहा है और दिन ब दिन ये बढ़ते ही जा रहा है। मेरी काफी सारे दोस्तों ने मैसेज करके constipation के बारे में डिटेल में वीडियो बनाने के लिए बोला था। तो हम constipation को तीन पॉइंट के जरिए समझते हैं। पहला, constipation की होता है।
दूसरा इसका लक्षण क्या क्या होता है, तीसरा इसका इलाज। तो constipation क्या है ये पहले हम समझ लेते हैं। अगर हफ्ते में चार बार से कम टॉयलेट होता है तो इसे हम constipation या फिर कब्ज की बीमारी कह सकते हैं। constipation में आपको ऐसा फील होगा कि आपका टॉयलेट क्लियर नहीं हुआ है, पेट साफ नहीं हुआ है, आपको टॉयलेट करने में दिक्कत होगा, टॉयलेट सूखा सख्त टाइप का होगा, एनस में दर्द महसूस होगा, यहाँ तक खून भी निकल सकता है। वैसे खून कब्ज के बीमारी में अगर दिखे तो ये सीरियस प्रॉब्लम भी हो सकता है, तो ऐसे में आपको एक अच्छे डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। अगर सीधी भाषा में कहा जाए तो सबका टॉयलेट करने का एक टाइम होता है और वो टाइम सबका अलग अलग होता है। कोई सुबह जाता है, कोई शाम को जाता है, या फिर कोई कोई रात को भी जा सकता है। लेकिन ज़्यादातर सेवेंटी परसेंट लोगों को सुबह ही होता है और सुबह टॉयलेट होना सबसे ज़्यादा फायदेमंद होता है हमारे शरीर के लिए। और देखो सबका एक पैटर्न होता है, मानो किसी का हफ्ते में सात दिन ही रोज होता है, किसी का छः दिन होता है, किसी का पाँच दिन होता है, और हफ्ते में अगर चार दिन से कम होता है तो हम उसे constipation या फिर कब्ज की बीमारी कह सकते हैं, जिससे बहुत सारी बीमारी शरीर में जगह बनाने लगते हैं, क्योंकि टॉयलेट में बॉडी के सारे गंदगी, वेस्ट चीज़ ये सब निकलता है। अगर ये गंदगी किसी भी कारण से शरीर से बाहर ना निकल पाए तो शरीर में जमा होकर बैक्टीरिया जीवाणु पैदा करेगा, गैस पैदा करेगा और खून में मिल जाएगा। और अगर ये गंदगी हमारे खून में मिल जाता है तो हमें हाई ब्लड प्रेशर होगा, और अगर हाई ब्लड प्रेशर होगा तो हार्ट अटैक भी हो सकता है। और हो सकता है क्या, हो ही रहा है। कोरोना के बाद high blood pressure, heart attack rate, kidney damage, fatty liver ये सब बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और constipation से पार्किंसन डिजीज भी हो सकता है, जो ब्रेन के नर्वस सेल डैमेज होने पर होता है। इसके बाद डायबिटीज, कोलोन कैंसर, आईबीएस मतलब इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, रेक्टम में प्रॉब्लम, थायराइड में प्रॉब्लम, हार्मोनल डिसफंक्शन, ये सब हो सकता है अगर सही टाइम पे ना रोका जाए। अब ऐसा होता क्यों है, मतलब constipation होने का कारण क्या है, कौन सी गलतियां हैं जो हमें नहीं करना चाहिए। हम जब खाना खाते हैं तब खाना बोलस बन के सबसे पहले हमारे स्टोमक में जाते हैं, उसके बाद छोटे हाथ में, छोटे हाथ से फिर बड़े हाथ में जाते हैं, बड़े हाथ में से होकर लास्ट में एनस में से निकल जाता है। तो ये सिंपल एक रोज का प्रोसेस है। अगर किसी भी कारण से ये प्रोसेस धीमा पड़ जाए, मतलब आज आपने खाना खाया, वो खाना जाके परसों निकल रहा है, खाना जब स्टोमक में से इंटेस्टाइन में आता है तब इंटेस्टाइन क्या करता है, विटामिन, वाटर, ग्लूकोज ये सब ऑब्जर्व कर लेते हैं, और ऑब्जर्व होने के बाद जो रह जाता है वो किसी काम पे नहीं आता है, तो वेस्ट पदार्थ बाहर निकल जाता है। तो ये अगर टाइम टू टाइम बाहर निकल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये गंदगी को आपसे अगर प्यार हो जाए और आपको छोड़ के ना जाना चाहे तब दिक्कत है, तब ये धीरे धीरे निकलेगी। इसका सबसे पहला कारण है लो फाइबर फूड। अब जो खाना हम खाते हैं उसमें अगर फाइबर की कमी होगा तो ये प्रोसेस धीमा पड़ जाएगा। दूसरा कारण है पानी की कमी। हमारे पेट में जो डाइजेशन होता है वो पूरा प्रोसेस पानी में होता है, तो अगर पानी शरीर में कम हो जाए तो डिहाइड्रेशन होके कब्ज की बीमारी हो सकता है। तीसरा कारण है dairy product and animal product ज़्यादा मात्रा में खाना, जैसे कि दूध, पनीर, मांस, मछली ये सब खाना, और स्पाइसी फूड मतलब ज़्यादा तेल मसाला नमकीन खाना, ये सब जंक फूड खाने से ये प्रोसेस धीमा पड़ जाता है, क्योंकि इंटेस्टाइन को ये सब खाना ऑब्जर्व करने में ज़्यादा टाइम लगता है और ये सब चीज़ों को डाइजेस्ट करने में ज़्यादा पानी चाहिए होता है और इंटेस्टाइन ज़्यादा मात्रा में पानी सोख लेता है। इस वजह से मल सूखा पड़ जाता है और सख्त हो जाता है और धीरे धीरे रेक्टम में जाके अटक जाता है। चौथा कारण इग्नोर। अब यहाँ पर बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का इग्नोर मत समझ लेना, टॉयलेट के प्रेशर का इग्नोर। कई बार ऐसा होता है कि हम किसी जगह पे काम पे बिजी है या फिर किसी दूसरे चीज़ों पे बिजी होते हैं, ठीक तभी टॉयलेट का प्रेशर आता है और आप उस प्रेशर को रोकने की कोशिश करते हो, इग्नोर कर देते हो कि बाद में कर लेंगे, तब ये गंदगी रेक्टम में रह जाता है और रेक्टम को आता है गुस्सा। तब रेक्टम कहता है रुको बेटा अभी तुम्हें सबक सिखाता है, और बाद में रेक्टम ही टॉयलेट को बाहर नहीं निकलने देता है। पाँच नंबर कारण है फिजिकली इनएक्टिव और चेंज लाइफस्टाइल। अभी कोरोना के टाइम पे लॉकडाउन के वजह से अचानक से सबके लाइफस्टाइल चेंज हो गया था और लॉकडाउन खोलने के बाद फिर से उल्टा हो गया, तो ऐसे लाइफस्टाइल चेंजिंग में constipation होने का खतरा रहता है। अब आता है दूसरा पॉइंट, symptom. क्या क्या लक्षण दिखाई पड़ता है constipation होने पर? जो बात पहले बताया था, आपको हफ्ते में चार बार से कम टॉयलेट होगा, टॉयलेट बहुत ही सख्त टाइप का होगा और टॉयलेट करने में आपका जान निकल जाएगा और टॉयलेट थोड़ा होगा, आपको ऐसा फील होगा कि टॉयलेट क्लियर नहीं हुआ है और पेट में दर्द हो सकता है, लोअर बैक पेन हो सकता है, ऐसा महसूस हो सकता है कि आपके अंदर गैस भरी हुई है और उल्टी हो सकता है, बुखार हो सकता है और मेंटली आपको चिड़चिड़ापन महसूस होगा, स्ट्रेस होगा और गुस्सा भी आ सकता है और physically long term side effect में वजन बढ़ भी सकता है और वजन घट भी सकता है। आईबीएस हो सकता है, मतलब इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, जिसमें लूज मोशन एंड constipation एक साथ होता है। तो आईबीएस के बारे में डिटेल में अलग वीडियो में जानेंगे। तो जो symptom आपने देखा, ये symptom अगर आप में नजर आता है और टॉयलेट के साथ खून भी निकलता है तो आप तुरंत एक डॉक्टर के पास जा सकते हो, अगर ये बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बढ़ चुका है तो। और अगर आपको उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, कभी-कभी ऐसा होता है और अभी शुरू ही हुआ है, तो इसे अभी रोको। रोकने के लिए तीन नंबर पॉइंट पे आता है treatment. वैसे तो काफ़ी सारी मेडिसिन है एलोपैथी और होम्योपैथी में, लेकिन ये सब टेम्पोररी सॉल्यूशन है। मेडिसिन जब तक चल रहा है तब तक ठीक है, बाद में फिर से प्रॉब्लम होगा। तो इसे जड़ से कैसे ख़त्म करें? तो पहले ही आपको फूड ईटिंग हैबिट को चेंज करना पड़ेगा। एक इंसान को रोज 22 से लेकर 34 ग्राम तक फाइबर चाहिए होता है, तो डेली रूटीन में फाइबर ऐड करना पड़ेगा, जैसे कि सब्जी, फल, इन सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा मात्रा में फाइबर होता है। और अनाज खाते वक्त ध्यान रखो, उस अनाज में स्टार्च जरूर हो। स्टार्च मतलब चोकरा, जिसे हम छिलका भी कहते हैं, किसी भी अनाज का छिलका जिसे हम स्टार्च कहते हैं। और आपको स्टार्च युक्त अनाज खाना पड़ेगा, जैसे कि मैदा में चोकरा नहीं होता है, लेकिन गेहूं के आटा में चोकरा होता है, तो आप मैदा के बजाय आटा खा सकते हो, क्योंकि मैदा में बहुत ही कम मात्रा में फाइबर होता है जो पेट में जाके चिपक जाता है, और आटा में पर्याप्त मात्रा में फाइबर होता है, तो आप आटा खा सकते हो। और व्हाइट राइस में भी बहुत कम मात्रा में फाइबर होता है, मतलब सफ़ेद चावल में फाइबर का मात्रा बहुत ही कम होता है। इसके कंपेयर में ब्राउन राइस में बहुत ही ज़्यादा फाइबर होता है। तो ये तो था अनाज। अब आता है वेजिटेबल में। कौन सी वेजिटेबल में सबसे ज़्यादा फाइबर मिलता है? सबसे ज़्यादा फाइबर मिलने वाला वेजिटेबल है गाजर, बीट, ब्रोकोली, केला, राजमा, पत्ता गोभी, ये सब। और अब आते हैं फल में। फल में सबसे ज़्यादा फाइबर मिलता है ऑरेंज एंड एप्पल में। और अगर आपको फ्राई फ़ूड खाने का बहुत शौक है तो आपको दुखी होने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक फ्राई फ़ूड भी है जिसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फाइबर है और ये सबका फेवरेट भी है, ये है पॉपकॉर्न। अगर आप स्नैक्स लेते हो तो जंक फ़ूड के बदले पॉपकॉर्न हज़ार गुण बेटर एक फ़ूड है। और गर्मी के मौसम में तीन से लेकर साढ़े तीन लीटर तक पानी पीना चाहिए एक एडल्ट इंसान को। और अगर आप डेयरी प्रोडक्ट खा रहे हो जैसे कि दूध, पनीर, दूध से बने चाय, तो इन सब चीज़ों को कुछ दिन के लिए छोड़ के देखो। और एक बात ध्यान में रखना पड़ेगा कि थोड़ा exercise रोज करना पड़ेगा, चाहे कुछ भी है आपको exercise थोड़ा करना ही पड़ेगा। और आपको देखना पड़ेगा कि मैं कौन सी चीज़ खा रहा हूँ जिससे मेरा constipation का प्रॉब्लम शुरू हो रहा है, या फिर आप कोई ऐसा मेडिसिन तो नहीं ले रहे हो जिसके वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है। अगर कोई मेडिसिन लेने की वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है तो अपने डॉक्टर से डिस्कस करो और शराब, सिगरेट इन सब चीज़ों से दूरी बनाए रखो। टाइम टू टाइम खाना खाओ और एक डेली रूटीन बरकरार रखो, ऐसे ही आपको constipation से छुटकारा मिल जाएगा। तो जल्दी मुलाकात होगी दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए हेल्दी रहो, स्वस्थ रहो। Thank you so much, wish you all the very best.